तो स्वागत है आपका अपने चैनल Officers Team पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नई भर्ती के बारे में जो कि उत्तराखंड की तरफ से आई है। दोस्तों ये जो भर्तियां हैं ये उत्तराखंड सरकार की तरफ से है, तो आप ये कह सकते हैं ये साल की सबसे बड़ी भर्ती होने वाली है। दोस्तों ये फॉरेस्ट गार्ड के पदों पर भर्तियां हैं जिसके लिए योग्यताएं जो हैं वो ट्वेल्थ पास रखी गई। इसकी पूरी जानकारी हम आपको आगे देने वाले हैं। इसमें हम आपको बताएंगे इसके लिए क्या सिलेबस रखी गई है, फिजिकल टेस्ट में आपसे क्या किया जाएगा, क्या देखा जाएगा, वहाँ एग्जाम पैटर्न क्या होगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, सैलरी आपकी क्या होने वाली है, तो पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। और दोस्तों इसके लिए जो आखिरी तारीख रखी गई वो सात नौ दो हज़ार इक्कीस है। ये कब से कब तक भरना है, आपको क्या फी देना होगा, उसकी पूरी जानकारी हम आपको आगे देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए इसका जो ऑफिशियल notification आपके सामने है, तो इसके लिए देखिए ऑनलाइन आवेदन की जो प्रारंभ होनी है तो वो देखिए चौबीस अगस्त से शुरू होनी है और इसके लिए जो आखिरी तारीख रखी गई वो सात अक्टूबर रखी गई है। और दोस्तों जो इसके लिए फ़ी जमा करने की आखिरी तारीख रखी गई है वो नौ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। और आपका जो एग्ज़ाम होगा दिसंबर दो हज़ार इक्कीस रखा गया है। दोस्तों ये हो सकता है कि आप ये मान के चलिए कि उत्तराखंड सरकार की पहले से ही बहुत वैकेंसियाँ जो है वो अभी क्लियर नहीं हुई है, इस वजह से हो सकता है कि ये डेट आपको बहुत आगे तक बढ़ जाए। और दोस्तों हो सकता है अभी आपको आवाज़ में कुछ दिक्कत हो, यहाँ बारिश हो रही है इस वजह से हो सकता है आपको आवाज़ में कुछ दिक्कत हो। तो चलिए आगे हम आपको बताते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पदों की जो कुल संख्या है, तो आप इसमें देख सकते हैं दोस्तों कि कुल जो भर्तियां हैं वो आठ सौ चौरानवे पदों पर हैं, जिनमें आप ये देखिए कि कैटेगरी वाइज यहाँ दिया हुआ है। तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं सामान्य वर्ग, अनरिजर्व वर्ग का जो है इसके लिए चार सौ तिहत्तर रखा गया है। और इस तरह जो है अनुसूचित जनजाति के लिए एक सौ चौंसठ, अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतीस, अति पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ छब्बीस, इस तरह सबका जो दिया हुआ है अलग अलग। दोस्तों अगर आप ये notification चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया है टेलीग्राम का, जहां से आप डायरेक्ट इसको डाउनलोड कर सकते हैं, आपको कोई ऑफिशियल साइट भी जाने की ज़रूरत नहीं है। और दोस्तों इसके लिए देखिए जो सैलरी रखी गई है आपकी, तो सैलरी एक अच्छी सैलरी है जो कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके और उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक का रखा गया है। दोस्तों ये आपका लेवल थ्री का सैलरी है, अच्छी सैलरी है। और दोस्तों इसके लिए आयु सीमा की बात कर ले तो अठारह से अट्ठाईस वर्ष तक जो है इसकी एज लिमिट रखी गई है। और दोस्तों अगर आप ओबीसी कैटेगरी से हैं तो आपको मैक्सिमम एज में तीन साल का छूट दिया जाएगा, यानी आप इसको इकतीस साल तक भर सकते हैं। और अगर आप एस सी एस टी कैटेगरी से आते हैं तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन दिया जाता है, यानी आप इसको तैंतीस साल तक भर सकते हैं। और आगे बात करते हैं दोस्तों शैक्षिक अर्हता जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, तो इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस में क्या है कि आप उत्तराखंड या किसी भारत में किसी भी बोर्ड से आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए, या ट्वेल्थ के समकक्ष अगर आपने कुछ किया है, जैसे अगर आपने डिप्लोमा वगैरह किया है तो भी आप इसको भर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ आगे लिखा है फिजिकल से संबंधित जो शारीरिक मापदंड क्या है, तो ये देखिए आप, आप अगर पुरुष हैं तो आपका ऊंचाई एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होना चाहिए, और अगर आप महिला हैं तो एक सौ पचास सेंटीमीटर आपका ऊंचाई होना चाहिए। और दोस्तों सीने का जो अगला माप है तो वो देखिए, आपका सीने का माप जो होगा ना उसमें फुलाने पर आपका जो है पाँच सेंटीमीटर का अंतर आना चाहिए, यानी पाँच सेंटीमीटर आपका जो है सीने का नाप बढ़ जाना चाहिए। और दोस्तों अगर आप में से महिला है तो महिला के लिए जो है सीने की नाप का कोई ऐसा यहाँ नहीं है कि आपका सीने का माप नहीं किया जाएगा। और आगे बात करते हैं दोस्तों कि अगर अप्लाई किया है, अगर आपने मान लीजिए कि गोरखा है या नेपाली है, आसामी है, लद्दाखी है, सिक्किम से है, भूटानी है, गढ़वाली है, कुमायूनी है, नागा है या अरुणाचल प्रदेश के हैं, तो आपको ऊंचाई में जो है आपको कम है, मतलब कम ही ऊंचाई पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। जैसे पुरुष हैं तो एक सौ बावन सेंटीमीटर, अगर महिला है तो 145 सेंटीमीटर पर ही आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और दोस्तों इसमें यह है कि आपका देखिए किसी तरह का बीमारी वगैरह नहीं होना चाहिए। और आगे देखते हैं, और आपके दृष्टि से संबंधित, आँख से संबंधित भी यहाँ एक प्रोविज़न है कि आपका आँख में जो है दोस्तों माइनस या प्लस फोर डायोप्टर से अधिक का जो है दोष नहीं होना चाहिए, यानी इतना तक चलेगा, माइनस या प्लस फोर तक है। जनरली दोस्तों इससे ज़्यादा होने पर तो लोग चश्मा ले ही लेते हैं। तो आगे देखिए आप, आगे बात करते हैं कि फिजिकल में जो आगे होना है आपका दौड़ होना है, तो आपको दोस्तों 25 किलोमीटर का एक दौड़ होगा। दौड़ इसको कहिए जो कि आपका चार घंटे में आपको करना है, मतलब आप चार घंटे में जिस तरीके से दौड़ सके, रुक के दौड़ सके, लगातार दौड़ सके, आप जिस तरह दौड़ सके, अधिकतम चार घंटे है ये। और महिला को जो है वो सिर्फ चौदह किलोमीटर ही दौड़ना है, और इसके लिए भी चार घंटे का समय दिया गया है। महिला को चार घंटे में चौदह किलोमीटर दौड़ना है, और अगर आप पुरुष हैं तो आपको पच्चीस किलोमीटर दौड़ना है। दोस्तों दौड़ में जो सफल होंगे उनको उसके बाद आगे के लिए बुलाया जाएगा, जो कि आपका लिखित परीक्षा होगा। तो लिखित परीक्षा का जो सिलेबस होगा वो देखिए आप सौ अंकों का होगा, जिसमें आपसे सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान और सामान्य अध्ययन से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। यानी दोस्तों इसमें मैथ आपसे नहीं पूछे जाएंगे, इंग्लिश नहीं पूछे जाएंगे, इस तरह से जो है आप निश्चिंत रहिए। और इसका क्या है दोस्तों, अगर आपको सिलेबस के लिए एक अलग से वीडियो चाहिए वो हम प्रोवाइड कर देंगे, वो आपको जल्द ही मिल जाएगा दोस्तों। इसकी पूरी जानकारी हम ऑब्जर्व करके आपको बताएंगे कहाँ से क्वेश्चन आएंगे, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इसका वीडियो आपको जल्द ही मिल जाएगा। बाकी आगे बात करते हैं दोस्तों, इसमें जो न्यूनतम अंक लाना है आपको, तो अगर आप जनरल और ओबीसी कैटेगरी से हैं, यानी अनरिजर्व और ओबीसी कैटेगरी से हैं, तो आपको 45 परसेंट, और अगर एस सी कैटेगरी से आते हैं तो 35 परसेंट लाना ही होगा, वरना वो वहीं से बाहर हो जाएंगे इस रेस से। और दोस्तों सही उत्तर के लिए एक अंक दिया जाएगा और गलत उत्तर के लिए पॉइंट जीरो टू फाइव, यानी negative marking one by five four का है। और आगे बात करते हैं दोस्तों, ये एग्जाम आपका एकदम ऑफलाइन एग्जाम होगा, निश्चिंत रहिए, ऑनलाइन एग्जाम नहीं होने जा रहा आपका।
और आगे बात करते हैं दोस्तों, हर एक क्वेश्चन का चार ऑप्शन होगा आपका, जो कि यहाँ लिखा है तो आप जानते ही हैं। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। तो दोस्तों अनरिजर्व कैटेगरी के लिए और ओबीसी कैटेगरी के लिए हैं, जो कि उत्तराखंड उनके लिए तीन सौ रुपये हैं। और अगर आप किसी अन्य क्षेत्र से भी आते हैं, यानी उत्तराखंड के बाहर से भी आते हैं, तो आपको तीन सौ रुपये देने होंगे। और अगर उत्तराखंड के हैं और S C S T category से हैं तो आपको सिर्फ डेढ़ सौ रुपये इसके लिए देने होंगे। तो दोस्तों ये थी इस भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी। अगर इसमें आपको किसी तरह का डाउट हो आपको मन में, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, वहाँ से हम आपको इसका जवाब दे देंगे। दोस्तों ये आप टेलीग्राम पर पर्सनली मैसेज भी हमको कर सकते हैं, जिसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और दोस्तों इससे संबंधित एक डिटेल्ड वीडियो हम आपको जो है इसके सिलेबस का प्रोवाइड कर देंगे बहुत जल्द ही। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।